लोकसभा चुनावों के 2 चरणों का मतदान हो चुका है। राजस्थान में 2 चरणों के मतदान में काफी कम वोटिंग हुई है। अब ऐसी खबर आ रही है कि लोकसभा चुनावों के तुरंत बाद यानी कि 4 जून के बाद भारतीय जनता पार्टी राजस्थान की bhajanlal cabinet में बदलाव कर सकती है। इस दौरान आशंका जताई जा रही है कि कुछ मंत्रियों का पत्ता भी कट सकता है और कुछ नए चेहरों की भी मौका मिल सकता है। इस दौरान मंत्रियों की सीटों पर लोकसभा चुनावों का परिणाम भी बहुत कुछ तय करेगा। आइए जानते हैं कि bhajanlal cabinet में किसे मौका मिल सकता है। राजस्थान की कैबिनेट में फिलहाल मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा और 2 डिप्टी सीएम समेत कुल 26 मंत्री हैं। कैबिनेट में 4 मंत्रियों के लिए अभी भी जगह बाकी है। ऐसा माना जा रहा था कि लोकसभा चुनाव से पहले ही राजस्थान कैबिनेट में बदलाव कर नए चेहरों को शामिल किया जा सकता है, हालांकि हुआ नहीं। अब बताया जा रहा है कि लोकसभा चुनावों के परिणामों के आधार पर कैबिनेट में फेरबदल किया जाएगा। पार्टी ने मंत्रियों की लोकसभा सीटों पर उनके प्रत्याशियों के प्रदर्शन के आधार पर तय करेगी कि किसे मंत्रिमंडल में प्रमोशन दिया जाए और किसे पदावनति। लोकसभा चुनावों के 2 चरणों के मतदान में कमी को देखते हुए ऐसा माना जा रहा है कि जिन मंत्रियों के लोकसभा क्षेत्रों में वोट प्रतिशत कम रह रहा है, उनके लिए ये खतरे की घंटी साबित हो सकती है। किसे मिलेगा मौका? ऐसा माना जा रहा है कि मंत्रियों की लोकसभा सीटों पर प्रदर्शन को कैबिनेट फेरबदल में प्राथमिकता दी जाएगी, लेकिन यह भी कहा जा रहा है कि जाट, गुर्जर और मीणा bhajanlal cabinet में मिले कम प्रतिनिधित्व से नाराज चल रहे हैं। ऐसे में भाजपा इन वर्गों को साधने के लिए इनका प्रतिनिधित्व बढ़ा सकती है। इसके साथ ही 2023 के विधानसभा चुनावों के नतीजों के बाद कुछ निर्दलीय और कांग्रेसी विधायक भाजपा में शामिल हो गए थे। ऐसे में माना जा रहा है कि इन्हें मौका दिया जा सकता है।